श्री राधे राधे। भक्तों, देवर्षि नारद जी महाराज ने भक्ति सूत्र में कहा है कि जो बहुत उच्च कोटि का महान भक्त होता है, उसके द्वारा तीर्थ भी तीर्थत्व प्राप्त करते हैं और शास्त्र भी सतशास्त्र बन जाते हैं। तीर्थ की शक्ति उनके चरण में विराजती है और उनकी वाणी में श्वास प्रश्वास में तीर्थ और शास्त्र, नाम, साधनाएं सबकी महिमा प्रकट होती है। माता आनंदमयी इसी प्रकार की अद्भुत महान भक्त थी। वायु की गति और प्राण शक्ति जनित रस प्रवाह के द्वारा नाना वर्णों का खेल एवं बीजाद की मूर्ति और ध्वनि लक्षित होती थी उनको। श्वास प्रश्वास की गति के साथ पहले बीज आज बाहर होते, बीज मंत्र, और तब ख्याल आता कि ये सब क्या है। ऐसे ही अपने आप मुख से प्रत्येक के संबंध में जवाब भी बाहर निकलने लगता। स्पष्ट रूप से प्रत्यक्ष करती थी माता कि किस किस स्थान पर क्या क्या रहता है। उस समय प्रत्येक चक्र का रचना वैचित्र वो सब बोलती जाती थी। फिर माता ने कहा कि देखो, ये जो चीज़ें बहुत सरल नहीं है ग्रहण करना, इनसे सरल साधन मैं बताती हूँ। उपासना, पूजा, कीर्तन, ध्यान, तत्व विचार और योग आदि क्रिया एकांतिक भाव के साथ चलते रहने पर अपने आप ही चित्त शुद्धि और भाव शुद्धि होने पर सब ग्रंथियां खुल जाती हैं। अन्यथा जीव काम, क्रोध आदि के चक्र से सहज में उद्धार नहीं पा सकता है। माता के पास अंदर से सब ज्ञान प्रकट होते रहते थे। एक दिन माँ अपने भक्त मंडली को साथ लेकर के ढाका में सिद्धेश्वरी आसन पर गई।
वो स्थान बहुत उपेक्षित था। वहाँ एक आध हाथ ऊंची, सवा हाथ लंबी एक चतुष्कोण वेदी थी। चौकोर वेदी, एक हाथ ऊंची और सवा हाथ लंबी चौड़ी। माँ उसी के ऊपर आसन लगाकर बैठ गई। भक्त वृंद चारों ओर अपने अपने भाव से बैठ गए। इसी बीच में देखा गया कि माँ ने आसन की थोड़ी सी जगह के अंदर शरीर को इस प्रकार संकुचित कर लिया कि सबको ऐसा लगने लगा कि आसन के ऊपर केवल माँ का परिधान वस्त्र मात्र ही पड़ा हुआ है। माँ दिखाई नहीं देती थी। सभी घबरा गए कि क्या हो गया, केवल यहाँ एक कपड़ा है, माँ कहाँ चली गई। थोड़ा थोड़ा इसके बाद कपड़ा हिलना शुरू हुआ और धीरे धीरे वेदी के ऊपर फिर माँ दिखलाई पड़ने लगी। प्रायः आधे घंटे तक अपलक दृष्टि से ऊपर की ओर देख करके माता के मुख से शब्द निकल पड़े। वो बोल उठी तुरंत, तुम्हारे कर्मों के लिए यह शरीर तुम ही लेकर आए हो। माँ ने कहा, कागज की पतंग जिस प्रकार एकमात्र धागे के सहारे हवा में उड़ती है, उसी प्रकार योगियों के शरीर में भी श्वास और संस्कार का सूत्र लेकर शून्य में उठना, सूक्ष्म होना, बृहत होना, अदृश्य होना इत्यादि अनेक प्रकार का खेल किया जा सकता है। और भक्तों, सुना है कि स्वप्न में भी भक्त लोग कभी-कभी माँ के मुख से मंत्र प्राप्त कर लेते थे और किसी ने मंत्र के साथ फूल भी प्राप्त किया और जागृत होने पर देखा कि मंत्र उनको याद हो गया और फूल भी बगल में रखा है। जबकि किसी को भी दीक्षा देते माँ को देखा नहीं गया कि माँ दीक्षा दे रही है, और वो जगने पर बता रहा है कि मुझे दीक्षा मिली है, फूल भी दिया है, फूल भी दिखलाई पड़ गया, दीक्षा का मंत्र वो जप रहा है, उसको याद भी हो गया। अनेक लोगों के मुख से सुना गया कि माँ चाहे ढाका में हो या अन्यत्र कहीं हो, उनके बहुत दूर अपने घर में ही हठात थोड़े समय के लिए माँ का प्रत्यक्ष दर्शन जब लोगों को मिलता तो चौंक उठते थे कि माँ तो वहाँ थी, हमारे घर में कैसे आ गई।
एक भक्त ने बताया कि मेरी भयानक बीमारी के समय माँ कुछ एक महीने उत्तर पश्चिमांचल में थी उस समय, और ढाका वापस आने पर एक दिन उन्होंने कहा कि मैं दो दिन मध्य रात्रि के समय तेरे घर में इस दरवाजे से आई और दरवाजे से बाहर हो गई। उस समय तू रोग से बहुत कातर था। महाराज, उन भक्त का कहना है, मेरे रोग के अतिशय हो जाने पर डॉक्टर को रात्रि में भी बुलाना होता था और खर्चा का खाता मिलाने पर देखा गया कि माँ की निर्दिष्ट दो रात्रि में ही डॉक्टर आया था। इस प्रकार की घटना भी घटी कि बहुत से लोग बैठे हुए हैं और वो सब लोगों की आंखों के सामने से ही आना जाना कर लेती थी माता, और उनका शरीर किसी को दिखलाई नहीं पड़ता था। और भक्तों, माँ कहती थी उस समय कि मैं तो तुम्हारे संग संग ही रहती हूँ, तुम देखना नहीं चाहते तो मैं क्या करूँ। तुम याद रखो कि तुम क्या करते हो, निकट ही हो चाहे दूर ही हो, जिस किसी भी समय मेरी एक दृष्टि तुम्हारे ऊपर सर्वदा जागृत रहती है। भक्तों, अपने अपने श्रद्धा के अनुसार माता का लाभ भक्तों को मिलता रहता था। एक बार गाइंदर स्टेशन पर माँ गाड़ी में बैठने वाली थी। प्लेटफार्म से गाड़ी का दरवाज़ा बहुत ऊंचा था। बहुत दिनों से माँ का दाहिना हाथ बेकार सा था। माँ के आदेश से ब्रह्मचारिणी गुरुप्रिया ने माँ का बायां हाथ पकड़ करके माँ को गाड़ी में खींचकर चढ़ाया। महाराज, वो बताती, वो जिन्होंने चढ़ाया था ब्रह्मचारिणी गुरुप्रिया, उन्होंने बताया कि मुझे ऐसा लगा कि मैं किसी बहुत छोटे बच्चे को उठाकर चढ़ाई हूँ। बिल्कुल वजन नहीं था माँ के शरीर में। और फिर किसी समय माँ को बहुत भारी होते हुए भी देखा जाता था। जो पहले चढ़ाने के लिए ट्रेन पर चढ़ाने के लिए ब्रह्मचारिणी गुरुप्रिया घबरा रही थी कि माँ को कैसे उठा पाएंगे, उसने उठाया तो फूल जैसी बिल्कुल। माँ कहती है कि उनका चलना बैठना सभी समान है, वे सदैव जागृत रहती हैं। ये परम सत्य है, क्योंकि देखा गया कि वे किसी किसी दिन शैया त्याग करते ही बोल उठती थी, माता मैं अभी उस स्थान से आई हूँ, वहाँ यह घटना घट रही है।
और पीछे उसके सत्य होने का प्रमाण भी मिल जाता था कि हाँ यहाँ तो माँ आई थी और ये घटना देख के गई है। एक भक्त का कहना है कि मैंने बहुत बार विद्युत रेखा की तरह अकस्मात एक प्रकाश या छाया मूर्ति की तरह माँ को अपने निकट देखा और माँ कभी कहीं रहती, कभी कहीं रहती और दिखलाई और जगह भी पड़ जाती। कभी कभी वही छाया दे घनीभूत होकर अनेक प्रकार के खेल करता। अनेक बार वो सत्य में परिणत होते थे और खेल उनके पहले तो आश्चर्य लगता, फिर बाद में घटना घटती थी वो सच्ची। सन 1930 ईस्वी के अंतिम भाग में माँ ढाका से प्राय 300 मील की दूरी पर कॉक्स बाजार में थी। और एक भक्त का कहना है कि मैं ढाका में सुबह बिछौने पर उनके चिंतन में बैठा हुआ था। देखा कान के पास खूब धीरे धीरे एक आवाज आई, शीघ्र आश्रम में मंदिर की व्यवस्था कर। और महाराज ये सुनते ही वो चौंक उठे कि आवाज कहाँ से मांग के आ गई। और उनका कहना है कि मैं जानता था कि माँ सीधे सीधे किसी को भी कुछ आदेश नहीं देती हैं, किंतु विचार होने लगा इस प्रकार का आदेश माँ के अतिरिक्त और किसी का नहीं हो सकता है। किंतु ऐसा होने पर वो इतना स्पष्ट क्यों नहीं था। तो कॉक्स बाजार में पत्र लिखने पर पता चला कि माँ कई दिनों से मौनी है, बिल्कुल नहीं बोलती। उस दिन ही सुबह आठ बजे उनकी बात निकली और बाद में माँ के ढाका आने पर उनको मालूम हुआ कि उस दिन खूब सुबह माँ की बात खुली थी, किंतु कोई भी स्पष्ट नहीं समझ पाता था। वास्तविक मंदिर निर्माण का आयोजन तब से प्रारंभ हुआ था। भक्तों, जो शरीर छोड़ चुके हैं ऐसे साधु पुरुषों की, अनेक लोगों की आत्मा को माँ प्राय देख लेती थी और कहती कि जैसे मेरे सामने तुम लोग बैठे हो, अनेक अशरीरी इस जगह वैसे ही रहते हैं तो सब किसी को दिखलाई नहीं पड़ते हैं। आनंदमयी माता को दिखलाई पड़ते थे अशरीरी लोग जिनका शरीर छूट चुका है।
माँ कहती, किस रोग की क्या मूर्ति है मैं देख पाती हूँ। अब ये मेडिकल साइंस नहीं समझ सकता इस बात को। माँ बताती थी कि किस रोग की क्या मूर्ति है वो देख लेती हैं। इस शरीर में वे जब आना चाहते हैं तो उनका कहना था, मैं कोई बाधा नहीं देती हूँ। जब मैं ही सब हूँ तब त्याग और ग्रहण कहाँ। तुमको लेकर के मेरे लिए जो आनंद है उनके लिए भी वैसा ही जानो। बहुत ऊंची स्थिति थी माँ की भक्तों। सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी के मई के महीने में श्री माँ ने ढाका छोड़ दिया था, किंतु अनेक कारणों से उनके स्वाधीन भाव से परिभ्रमण के पथ में विघ्न घटित हुए। अगस्त तो महाराज लोग समझ नहीं पाते थे कि आगे आने वाली घटनाएं जो है माता को कैसे पता हो जाती हैं। और एक बार ढाका लौट आने पर एक दिन माँ को ज्वर हो गया। शरीर में नाना प्रकार की अस्वाभाविक क्रिया होने लगी। माँ ने आदेश दिया कि शरीर की स्वतः स्फुरित विविध गति के अनुसार इसको उठाओ, बैठाओ एवं सुलाओ। प्राय एक घंटे तक उसी प्रकार किया गया। माँ ने बतलाया कि ये सब शारीरिक क्रियाएं सब यौगिक क्रिया थी। ये सब देखकर सबको शंका हुई कि इसके बाद माँ लीला संवरण कर सकती है। बाद में देखा गया कि उनका सर्वांग अवश हो गया। उठते बैठते किसी के न पकड़ने पर अंग प्रत्यंग आदि शिथिल होकर गिर पड़ते। साथ साथ ज्वर के साथ सूजन, उदरामय खूनी दस्त और रक्तस्राव ये होने लग जाता था। और इसी भाव में कुछ दिन बीतने पर ब्रह्मचारिणी गुरु प्रिया ने कातर भाव से निवेदन किया, माँ तुम्हारा शरीर तो हम और नहीं चला पा रहे हैं, कृपा करो, कृपा करो, आप ही संभालो इसको। इसके बाद शरीर के अवश भाव में परिवर्तन हुआ, किंतु ज्वर जो था वैसा ही रहा। माँ के आदेश के अनुसार पाँच छः दिन तक प्रतिदिन ग्यारह बजे से पाँच बजे तक साठ सत्तर बाल्टी जल माथे के ऊपर डाला जाता था।
और भक्तों, माँ की आज्ञा थे इसलिए ठंडा पानी लोग डालते जाते थे माँ के सिर के ऊपर, माथे के ऊपर साठ सत्तर बाल्टी पानी लगातार, तब भी ज्वर का ताप कम नहीं होता था। लोग चकित होते थे कि बुखार नहीं उतर रहा है। और भक्तों, माता किसी भी तरह की दवाई नहीं लेती थी। एक दिन संध्या के समय ढाका के एक विशिष्ट वैद्य माँ को देख करके बोले, हमारा निदान मनुष्य के रोग की बात बताता है, इनका तो सभी स्वतंत्र है, ये मनुष्य की सीमा से बाहर हैं। इतने दीर्घ समय तक इस तरह शय्यागत देख करके सभी रो रो करके स्वस्थ होने के लिए माँ के सामने कातरता प्रकट करने लगे। और महाराज, इसके दूसरे दिन प्रातः ही माँ बोली, भात का जुगाड़ करो, जो शरीर के सूजन आदि और ज्वर के वेग से निश्चल होकर के प्राय सत्रह अठारह दिन से शैया पर पड़ी थी, वह स्वयं ही बिना किसी दवाई के अपने अन्न पथ्य की व्यवस्था कर रही थी। ये देख करके सब अवाक थे कि अपने हाथ से ही सब कर रहे हैं काम, और इतना ज़्यादा बीमार थी, सत्रह अठारह दिन से बुखार नहीं उतरता था। जो भी हो आदेश के अनुसार दाल चावल तरकारी तैयार कराई गई, तो तीन चार जनों ने चारों तरफ से पकड़कर माँ को बिठा करके पथ्य कराया, कुछ कुछ सब चीज़ें खिलाई और उन्होंने भक्तों की इच्छा अनुसार सब खा भी लिया। और ज्वर के बाद इस प्रकार का अन्न पथ्य देख करके अनेक लोगों को भय हुआ, किंतु इसके बाद से दिन प्रतिदिन वह स्वस्थ होने लगे। इस प्रकार की शरीर की विकृति के प्रसंग में माँ ने कहा, कभी भी मेरे किसी भी सहज कर्म में ये शरीर बाधा पाता है तो उसी बाधा के फलस्वरूप किस तरह हो सकता है वो तुम्हें समझने के लिए नाना यंत्र आदि का विकार तुमने देखा है। माँ कहती थी, यदि सचमुच ही रोग होता तो वैसा होने पर ये शरीर एकदम ही जड़वत हो जाता, नहीं तो प्राणवायु इस शरीर को छोड़ करके चला जाता।
शैया पर शयनित अवस्था में भक्तों कोई कष्ट या असुविधा का बोध उनको नहीं था। वो कहती थी, मुझे कोई कष्ट नहीं है। स्वस्थ अवस्था में जैसे रहती हूँ, बिछौने पर लेटे हुए भी वैसी ही रहती हूँ। मेरे शरीर के विकार में और तुम सबकी भाग दौड़ अति व्यस्तता के बीच मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ये भी एक आनंद का अपूर्व कीर्तन चल रहा है। माँ कीर्तन से बहुत प्रेम करती थी। कृष्ण कीर्तन की मुख्यता होती थी। श्री माँ के कार्यकलाप आदि से प्रतीत होता कि जैसे प्रकृति भी उनके अधीन होकर उनकी इच्छा के अनुकूल ही परिचालित होती है। और इससे प्रतीत होता कि उनकी इच्छामयी शक्ति के स्वाभाविक स्फुरण की ओर लक्ष्य रख करके चलने से भक्तों के व्यक्तिगत इच्छा अनिच्छा के द्वंद्व की तरंग न उठाकर उनका आदेश अकुंठित चित्त से प्रतिपालन करने पर श्री माँ की विश्वमयी इच्छा शक्ति के अनुरूप सौंदर्य के खेल में हम कितना कुछ आनंद पाते हैं। भक्तों को लगता था माँ की इच्छा का पालन करना सबसे सबसे बड़ा कल्याणकारी साधन है। और कुछ तो योग घटित होने लगते थे भक्तों की उन्नति के लिए, जिनकी कोई सीमा नहीं थी। लोग कहते थे कि बचपन में हम अपने ख्याल में जैसे गुड़िया लेकर खेलते हैं, बालू कीचड़ के घर बनाकर सामयिक आनंद प्राप्त करते हैं, उसी प्रकार अभी भी माँ को लेकर के खेल में मस्त रहते हैं। ऐसी आशंका लोगों को होने लगती थी तो माँ कुछ ऐसी बात बोल देती कि सब चकित रह जाते। फिर समझ में आता माँ तो अलग दुनिया में रहती है। भक्तों, विंध्याचल में अष्टभुजा पहाड़ के ऊपर माँ का एक आश्रम है और बड़े बड़े महान संतों के प्रयत्न से माँ की वो सेवा वहाँ पर हुई थी और यज्ञ कुंड भी है। माँ वहाँ विराजमान होकर के अपनी दैवी शक्ति के द्वारा लोगों को लाभ कराती है। वो विंध्याचल आश्रम है। वहाँ कथा प्रसंग में माँ एक दिन ब्रह्मचारी श्रीमान कमलाकांत से बोली, इतने दिनों में भी मैं कुछ चाहती हूँ, कोई नहीं जानता। समझने पर तुम क्या चाहती हो अथवा आपकी क्या इच्छा है, ये बात लोग पूछे तो वो बोले कि कोई समझ नहीं सकता है मेरे अंदर की बात। वहाँ आत्मसम्मान, यश, प्रतिष्ठा, राग, दुख, अभिमान, ऐसी कोई बात नहीं थी। ये सामान्य जीवों के अंदर होता है। माँ की स्थिति अलग थी। उनके तो मुख से अपने आप अनजान में शब्द निकलते थे। कभी कभी किसी भाग्यशाली भक्त को माँ की चिन्मयी विलास लीला देखने का सुयोग बनता था, तब वो अपने जीवन को सफल मान करके चरणों में पड़ जाता था। भक्तों, एक दिन रमणा के मैदान में घूमते घूमते एक भक्त ने देखा कि माँ और कुछ भी बात नहीं कर रही हैं। तब उन्होंने विचार किया, माँ बिल्कुल गंभीर शांत, और वो समझ गए कि कुछ लीला चल रही माँ के अंदर। थोड़ा दूर घूम फिर करके फिर बैठ गई माता अपनी जगह। आठ दस दिन तक ऐसी स्थिति बनी रही और उस समय इशारा, संकेत, हंसना इत्यादि सब चेष्टाएं बंद हो गई थी। अपने मन से अपने भाव में बैठी रहती थी। किसी के कुछ भी कहने पर उनकी ओर दृष्टि ध्यान नहीं जाता था उनका। लगता था एक बुद्ध की प्रतिमा जैसे बैठी हो। खाने के समय जितना कुछ आवश्यक था बस वो ग्रहण कर लेती थी, उसके बाद मुख बंद। मौन अवस्था में कई एक दिन ऐसा लगता जैसे बाहिर जगत के साथ उनका सारा संबंध खत्म हो चुका है। और आठ दस दिन बाद स्पष्ट भाव से नहीं, धीरे से हल्की सी आवाज़ में एक बात निकलती है। तब देख करके मन में विचार होने लगता जैसे माँ अपने वाक यंत्र आदि अपने शरीर के व्यवहार को नई तरीके से अभी फिर से सीख रही हैं। ऐसा लगता है जैसे छोटा बच्चा कुछ सीख रहा हो बोलना। इस प्रकार तीन दिन बीतने के बाद स्वाभाविक अवस्था में आई। पहले यही लगता था नन्हा सा बच्चा जैसे पहली बार बोल रहा हो।
माँ की इस प्रकार की जो अवस्था थी और जिन भक्तों को देखने को मिली तो वो सोचते थे ये किस स्थिति में थी कि तो बिल्कुल छोटा बच्चा जैसे बोल नहीं पाता ऐसे बोल रहे थे। अनिमेष दृष्टि से बहुत देर तक देखने पर प्राणों में तृप्ति प्राप्त नहीं हो पाती थी भक्तों को, लेकिन माँ हंसने लग जाती थी। माँ जब प्रथम अवस्था में लगातार तीन साल तक मौन रही, तब अनेक लोग उनको अकस्मात देखकर गूंगा समझ लेते थे और कहते थे, विधाता का क्या विचार, इतनी सर्वगुण संपन्न होने पर भी ऐसी सुंदरी वधू को वधू को गूंगा बना दिया भगवान ने। और गूंगी थी नहीं वो, लेकिन बिल्कुल गूंगी की तरह से रहती थी और हमारे तीन साल तक एकदम गूंगी बनकर रही। माँ कहती कि मौनी होना तो मन प्राण को एक साथ चिंतन में घनीभूत करके भीतर बाहर पत्थर की तरह हो जाता है। यदि केवल वाक संयम ही करना है तब तो अलग बात है, लेकिन जो पूरा मौनी होगा उसके तो मन प्राण सब घनीभूत होकर भीतर बाहर एकदम शांत हो जाते हैं। तो एकदम गूंगा की तरह जो स्थिति होती वो हो गई थी। ऐसी विचित्र विचित्र स्थितियां होती थी माता की। योग की स्थिति, भक्ति की स्थिति, ज्ञान की स्थिति। कभी कभी तो समाधि में रहती माता, गहरी समाधि में। उस समाधि की बात तो पूरी पूरी समझ में भी नहीं आती लोगों को। आज माँ को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।